नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 7 दिसंबर 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष की आज दशमी तिथि है, हस्त नक्षत्र है, आयुष्मान योग वणिज करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज कन्या राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के दस मिनट तक का होगा। वहीं राहु काल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज बेहद दिव्य ज्ञानवर्धक जानकारी है जो कि आपके लिए मैं लेकर के उपस्थित हुआ हूं। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 12 दिसंबर दिन मंगलवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा केतु के साथ युति बनाकर कन्या में, शुक्र तुला में है, तो वहीं सूर्य और मंगल युति बनाकर वृश्चिक में संचरण कर रहे हैं। धनु में बुध का संचरण, शनिदेव कुंभ में और राहु यथावत मीन में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, आज गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो संचरण है वो पूरे दिन देखा जाए तो स्वयं के नक्षत्र में है, हस्त नक्षत्र में। स्वयं के नक्षत्र में संचरण कर रहे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं।
गुरुवार का दिन यानी सौम्यवार और सौम्य यानी स्वयं के नक्षत्र में चंद्रमा, कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। और मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आपकी राशि के अनुसार कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 12 दिसंबर दिन मंगलवार, स्नान दान श्राद्ध आदि की अमावस्या है, भौमवती अमावस्या। बाकी उस दिन कोई और मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर आपको लेकर के चलता हूं। उससे पूर्व वो जानकारी दे दूं, यदि आपकी ज्योतिष में दिलचस्पी है, ज्योतिष आप सीखना चाहते हैं और गाहे बगाहे कमेंट में ये पूछते हैं कि आप ज्योतिष का क्लास भी लेते हैं, जरूरत ही नहीं है क्लास लेने की। मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है वनली एस्ट्रोलॉजी नाम से, आप उसके सारे वीडियोस देख डालिए। वो सारे वीडियोज एक क्रम में नहीं है, लेकिन मैं ये दावा करता हूं कि आप सभी वीडियो देखिए, आप ज्योतिषी बन जाएंगे। उसका लिंक यहां मैं ऊपर दे देता हूं, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन से भी ले सकते हैं। पहला ही लिंक उसी का है। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। क्या आप सुनी सुनाई बात पर तुरंत विश्वास कर लेते हैं और क्या आप क्रोध में खुद को हानि पहुंचा लेते हैं? बहुत से लोगों को ऐसा आपने देखा होगा कि कुछ लोग क्रोध में सामान को तो कुछ लोग क्रोध में खुद को सर दीवार से मार लेते हैं। क्या आप अपनी बातों पर कायम नहीं रह पाते? और क्या आपके मन में सदैव हिंसा की भावना उत्पन्न हो जाती है? एक सामान्य सी परिस्थिति देखी, कई बार आप देखे होंगे, ये आपके साथ भी होता होगा, बहुत लोगों के साथ ये होता है कि सामने वाले ने आपको कुछ बोल दिया और वो बोल करके चला गया। अब आपके मन में उत्पन्न हो रहा है, उसने ऐसा क्यों बोला, मुझे ये बोलना चाहिए था, मुझे ये जवाब देना चाहिए था, मेरे पास ये बल होता तो मैं ऐसा उसके साथ कर देता। क्या बीती बातों को याद करके आप सदैव परेशान होते रहते हैं? और क्या वायरस जन्य या छुआछूत वाले रोग से शीघ्र ग्रसित हो जाते हैं, या ऐसे रोगों का आप शिकार हो जाएंगे, ऐसी बात आपके मन में उत्पन्न होती रहती है। घाव नासूर बन जाते हैं, शीघ्र ठीक ठीक नहीं होते, या स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी आपको सदैव होती रहती है, या प्रायः रोगों का भ्रम बना रहता है, या डॉक्टर आपके रोग को शीघ्र पकड़ नहीं पाते। क्या आपको नजर की शिकायत सदैव बनी रहती है? क्या आप अज्ञात भय से सदैव भयभीत रहते हैं? क्या सामान्य सी बात को लेकर के बेहद दुखित हो जाते हैं, चिंतित हो जाते हैं? क्या आप अपनी बात पूरी मजबूती के साथ नहीं रख पाते और क्या आप दूसरों के बातों में शीघ्र आ जाते हैं? और क्या बेहतर करने के बावजूद वो बेहतर प्रसिद्धि, वो मान सम्मान, वो यश हासिल नहीं कर पाते? प्रिय दर्शकों, ये सारे के सारे लक्षण जो मैंने बताए हैं, ये सब इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं। इसमें से एक हो, दो हो, वैसे अगर केतु खराब है तो ज्यादातर आपके अंदर घटित हो रहे होंगे। ये खराब केतु के लक्षण हैं। जन्म कुंडली में केतु किसी भी तरह से खराब हो, पीड़ित हो, तो ये सारे लक्षण दृष्टिगोचर होने लगते हैं। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में केतु वृषभ राशि में नीच का माना गया है और जिस राशि में हो उसका राशिपति यदि कमजोर हो जाए, नीच का हो जाए, तब भी केतु अपना बुरा प्रभाव देने लगता है। चंद्रमा के साथ केतु है तब तो कहना ही नहीं, ये जातक को भयंकर मानसिक रूप से परेशान करता है, बेहद परेशान करता है। मैंने कई बार अपने कार्यक्रमों में बताया है कि चंद्र केतु की युति जिस कुंडली में दिखाई पड़ जाए, समझ लीजिए ऐसा जातक, उसकी कल्पनाएं कभी खत्म ही नहीं होती, खुद से बात करता रहता है, उसकी आधी से अधिक एनर्जी तो खुद से बात करने में समाप्त हो जाती है। जन्म कुंडली में केतु जब चंद्रमा के नक्षत्र रोहिणी, हस्त और श्रवण में हो तो भी जातक को अज्ञात भय, मानसिक अशांति, नींद की कमी, एकाग्रता की कमी। कई बार तो ऐसे लोग व्यर्थ की बातों को लेकर के कल्पना इस कदर करते हैं और केवल नेगेटिव कल्पना। याद रखिएगा कि चंद्रमा, इस पर बहुत सारे सूत्र मैं बता चुका हूं कि या तो केतु चंद्रमा के नक्षत्र में हो या चंद्रमा केतु के नक्षत्र में हो, दोनों ही अवस्थाओं में ऐसे जातक को केवल अज्ञात भय ही नहीं होता, वरन ऐसे जातक के मन में बुरे विचार, डिप्रेशन, एंजाइटी और संभवतः कई बार ग्रह स्थितियां कमजोर होने पर आत्महत्या तक के ख्याल मन में उत्पन्न होने लगते हैं। शुक्र के नक्षत्र भरणी, पूर्वा फाल्गुनी और पूर्वाषाढ़ा में यदि केतु हो तो जातक को यौन रोगी चरित्र से बेहद कमजोर बना देते हैं, मूत्र रोगी बना देते हैं, गुर्दे की बीमारी भी संभव है। तो ही शनि के नक्षत्र पुष्य, अनुराधा और उत्तरा भाद्रपद में यदि केतु हो तब तो कहना नहीं, ये और ज्यादा कष्ट प्रदायक हो जाते हैं, निरंतर परेशानियों में डाले रहते हैं। जातक के मन में नाना प्रकार के बुरे विचार, यहां तक कि आत्महत्या का विचार भी उत्पन्न होने लगता है। प्रिय दर्शकों, केतु को शांत रखना बेहद आवश्यक है।
और केतु को शांत रखने का सबसे अच्छा उपाय है गणेश जी की आराधना, मां छिन्नमस्ता की आराधना। केतुजन्य पीड़ा से मुक्ति के लिए गले में गणेश रुद्राक्ष धारण करना भी अत्यंत श्रेष्ठ फलदायक होता है। केतुजन्य पीड़ा से मुक्ति के लिए और केतु को ठीक करने के लिए पूर्व में 20 सरल उपाय का वीडियो मैंने आपके लिए बनाया हुआ है। अगर अभी तक आपने उस कार्यक्रम को नहीं देखा तो देर किया आपने। मैंने केवल केतु के लिए नहीं, वरन सूर्य से लेकर के केतु पर्यंत सभी ग्रहों के लिए 20-20 सरल उपायों का एक वीडियो बना रखा है। यहां जो ऊपर लिंक दे रहा हूं, ये एक प्लेलिस्ट है, इसमें सभी ग्रहों को ठीक करने के 20 सरल उपाय हैं। अगर आप इन कार्यक्रमों को नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, अपने पास सेव करके रख लीजिए। और जब भी आप इन ग्रहों से परेशान हो, किसी भी ग्रह से, तो घबराने की आवश्यकता नहीं। ये बीसों के बीसों उपाय बेहद सरल और सहज हैं, आप इन्हें बेहद आसानी से कर सकते हैं। यहां तक कि किसी के निरीक्षण तक की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप स्वयं से कर सकते हैं। तो ये सभी उपाय आप डाउनलोड करके अपने पास रखिए। अब चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन फायदा लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज षष्ठ में है। वैसे देखा जाए तो ये चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में है पर केतु के साथ है। गुरुवार का दिन है, सो दिन है अच्छा आपके लिए, फायदा आपको देगा, पर हां एक मानसिक अशांति, अज्ञात भय, इससे पिंड नहीं छूटने वाला। तो सबसे पहली बात, कोई भी ऐसा कार्य ही मत करिए जो ईमानदारी से पृथक हो, यानी जो भी कार्य करिए ईमानदारी के साथ करिए, यानी आपको डरने जैसा कुछ सोचना ही ना पड़े, डरने की आवश्यकता ही ना पड़े। किसी से बिना विचारे कोई वादा मत करिए। और चूंकि गोचर कुंडली में चंद्रमा केतु के साथ है, आज नारियल को सूखा जो गरी गोला होता है उसको ऊपर से काट कर और उसमें शक्कर भर दीजिए और थोड़ा जल डाल दीजिए। शक्कर और जल दोनों डाल करके ऊपर से जो कटा हुआ हिस्सा है रख दीजिए, ढक दीजिए और कहीं जाकर के थोड़ा खाली स्थान हो वहां पर रखाइए। ये प्रयोग करिए, चिंता दूर होगी, अज्ञात भय से मुक्ति मिलेगी। संतान पक्ष को लेकर के यदि कोई चिंता है, रोग रिपु ऋण इत्यादि से संबंधित कोई परेशानी है तो वो परेशानी दूर होगी। विद्यार्थी वर्ग खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाला है और सभी मेष राशि के जातक योजनाबद्ध ढंग से काम करें तो सफलता मिलेगी। आज दो तीन बातों का आपको ख्याल रखना है। आलस्य से बचना है, किसी की सुनी सुनाई चिकनी चुपड़ी बातों में नहीं आना और कार्यस्थल पर भी देखें तो इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज का ये प्रयोग कर लीजिएगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा है, योजनाबद्ध ढंग से काम आपको करना है, बिना सोचे समझे किसी से कोई वादा मत करिएगा। और प्रेम संबंध ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी सुखद ही दिखाई पड़ रहा है, लेकिन जो गृहिणियां हैं मेष की वो जरूर ध्यान रखें, आपको स्वास्थ्य से संबंधित थोड़ी परेशानी रहने वाली है, मानसिक अशांति और अज्ञात भय। आज का दिव्य प्रयोग करिएगा, लाभ होगा। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर मैजेंटा। निवेश इत्यादि करते हैं, करिए।
वृषभ के जातकों के लिए भी दिन बढ़िया है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो करिए। आज का दिन हर तरह से आपके लिए बढ़िया है। घर के आसपास कोई देवी का मंदिर है तो मंदिर में जाकर के देवी का दर्शन करिए। मां को पान का बीड़ा अर्पित करिए। समझ लीजिए कि जीवन में ऐश्वर्य की वृद्धि हो जाएगी। और बाकी आप अपने काम में लग जाइए। दिन हर तरह से बहुत अच्छा है। सभी रुके हुए कार्य पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा। यूं समझ लीजिए दिन बेहद खुशनुमा रहने वाला है। जो भी कार्य आपको करना है बड़े प्रेम के साथ करिए। परिवार के सदस्यों से सहयोग भी मिलेगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। दिन हर तरह से आपके लिए शुभ रहने वाला है। कोई बड़ा निवेश करने की तैयारी आपने कर रखी है, करिए। संतान पक्ष से यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। प्रेम संबंध के मामले में भी दिन बढ़िया है। कहीं कोई तनाव या परेशानी की स्थिति थी वो दूर होने वाली है। विशेष करके वृषभ की जो गृहिणियां हैं, यदि आप संतति को लेकर के अपने परेशान थी या किसी भी तरह की चिंता आपको थी तो उस चिंता को, चिंता से मुक्ति हेतु आज का जो दिव्य प्रयोग मैंने बताया है वो अवश्य आप करिए। मां की आराधना करिए, मां से प्रार्थना करिए। संतान से संबंधित जो भी परेशानी है वो दूर होगी। और विद्यार्थी जितना हो सके मेहनत करें, आज मेहनत करने से चूकिएगा मत। जो लोग ब्लड प्रेशर के रोगी हैं वो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। लकी अंक आपके लिए आज आठ और लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप कर सकते हैं, जानकार की राय से करेंगे, ज्यादा फायदे में रहेंगे। मिथुन के जातकों के लिए देखा जाए तो हिम्मत में आपकी कहीं कोई कमी नहीं और सफलता भी इसी कारण आपको मिलेगी। कार्यस्थल पर भी देखें तो दिन आपके लिए बढ़िया है। जो आपके सहयोगी हैं उनका सहयोग मिलेगा, समर्थन मिलेगा और इसी कारण आपका दिन आपको फायदा भी देने वाला है। कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है। आज सभी मिथुन राशि के जातक घी का दिया जलाकर के सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का तीन बार पाठ करें, इससे फायदा मिलेगा। यूं समझ लीजिए कि जबरदस्त लाभ का रास्ता इससे खुल जाएगा। विपरीत का समर्थन मिलेगा। कार्यक्षेत्र में जो आपके नीचे के लोग हों वो या ऊपर के अधिकारी हों वो, सबका साथ आपको मिलेगा। यात्रा आप कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं फायदेमंद कहूंगा। आर्थिक दृष्टिकोण से भी सब कुछ ठीक दिखाई पड़ रहा है, आर्थिक मजबूती बनी रहेगी। पर मन की बात हर किसी से शेयर मत करिए। प्रेम संबंध में यदि कहीं कोई परेशानी थी, किसी बात को लेकर के मतभेद या उतार चढ़ाव की स्थिति आप महसूस कर रहे थे तो बातचीत करके इसको ठीक करने का प्रयत्न करिए। और विद्यार्थियों को अधिक से अधिक मेहनत करने के लिए प्रयत्नशील होना चाहिए। जो मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं उन्हें और ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जिनको एलर्जी इत्यादि से संबंधित परेशानी है वो अपने स्वास्थ्य का और ज़्यादा ख्याल रखें। बाकी देखा जाए तो दिन आपके लिए हर तरह से ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश आप जानकार की राय से करें, वैसे कर सकते हैं, करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं।
कर्क के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो आज से बढ़िया दिन आपके लिए नहीं मिलेगा, आप जरूर करिए, सफलता आपको मिलेगी। गोचर कुंडली की स्थिति मानसिक रूप से आपको अशांत अवश्य करने वाली है, लेकिन जब काम करेंगे तो तनाव से मुक्ति मिलेगी, सफलता से आत्मविश्वास में वृद्धि, मनोबल आपका और बढ़ेगा। फलतः कोई बड़ा कदम उठाने की सोच रहे हैं तो जरूर उठाइए। आज का दिन आपके पक्ष में है, कठिनाइयां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी और जो भी परेशानियां हैं उसे आप दूर कर लेंगे। एकाग्र होकर के काम करते चले जाइए, सभी काम आपके बनने वाले हैं। नया वाहन खरीदने का मन बना रहे हैं, खरीदिए। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बेहद अनुकूल कहूंगा। व्यापार में फायदा होगा। आज कर्क राशि के जातक भोलेनाथ की आराधना करें। आज महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार कम से कम, अगर जब इतना नहीं कर सकते तो फिर ठीक है, अपने हिसाब से देख लीजिएगा, कम से कम 108 बार जप आपको करना चाहिए। इससे बहुत फायदा मिलेगा और जो भी बाधाएं, अड़चने, परेशानियां जीवन काल में आने वाली हैं वो दूर हो जाएंगी। कमीशन के फील्ड से जुड़े हुए लोगों को ये काम आज दिन बढ़िया है, फायदा देने वाला है। लेकिन जो लोग मार्केटिंग या कमीशन इत्यादि के फील्ड से जुड़े हैं, जो बहुत ज्यादा यात्रा करते हैं, वाहन स्वयं चलाते हैं, वो आज महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जप अवश्य करें। बिना सोचे समझे वाणी पर संयम न रखें और जहां जो न बोलना चाहिए वो बोल दें तो बात बिगड़ सकती है, तो इस पर आपको ध्यान देना चाहिए। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहने वाला है। प्रेमियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो जितना हो सके मेहनत करिए। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, बस आलस्य से बचिए, दिन आपके पक्ष में है। दिन अच्छा है तो इस दिन का आपको लाभ उठाना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज 3 और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश अवश्य करिए। सिंह के जातकों की बात करें तो सोचे हुए सभी काम आपके एक एक करके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। भाग्य का साथ मिलेगा। आज शिव मंदिर में जाकर के अगर पांच मुखी रुद्राक्ष का एक दाना शिवलिंग पर, शिवलिंग पर आप चढ़ाएं तो आपकी हर कामना पूर्ण होगी और यूं समझ लीजिए समय से पहले पूर्ण होगी। धन की चिंता, परिवार से संबंधित किसी विवाद को लेकर के चिंता में चिंतित है या पैतृक संपत्ति को लेकर के चिंतित है तो आज गुरुवार के दिन ये प्रयोग अवश्य करिए। एक पांच मुखी रुद्राक्ष जो मामूली कीमत पर मार्केट से आपको मिल जाती है, शिव मंदिर के तो आसपास भी मिल जाती है, लेकर के शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। उसको लेना नहीं है, वहीं छोड़ आना है। परिवार का सहयोग मिलने लगेगा। कार्यक्षेत्र में जिनको तकलीफ है, परेशानी है, वो भी ये प्रयोग अवश्य आज करें। दिन अनुकूल हो जाएगा। पदोन्नति, धन लाभ के योग बनेंगे, धन संचयन के भी योग बनेंगे। बाकी देखा जाए तो दिन सिंह राशि के जातकों के लिए अच्छा है। किसी से मुलाकात इत्यादि करनी है तो कर सकते हैं, बस थोड़ा वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। सत्य बोलिए पर कड़वा सत्य मत बोलिए। व्यापारियों के लिए दिन शुभ फलदायक है। निवेश अवश्य करिए और ध्यान रखिए कि काम तो आप सब करिए पर बहस और विवाद से दूर रहिए। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं आपके लिए बढ़िया कहूंगा। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। सिंह की जो गृहिणियां हैं उनको भी थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा और आज का दिव्य प्रयोग अगर आपसे हो सके तो जरूर करिए। अगर आपके पास गृहिणियां हैं, रुद्राक्ष की व्यवस्था नहीं है तो शिवलिंग पर बिल्वपत्र चढ़ाइएगा। कमर दर्द इत्यादि से परेशान है तो, तो आपको रुद्राक्ष ही चढ़ाना चाहिए, आपको राहत मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए आज 7 और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है।
निवेश करें। कन्या के जातकों के लिए भी आज का दिन लाभप्रद है और यह समझ लीजिए कि मानसिक अशांति तो आपको रहेगी, पर लाभ आपकी कल्पना से ज्यादा होगा। बस इतना ध्यान रखिए कि ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई कदम नहीं उठाना। हालांकि आपका आत्मविश्वास आज मजबूत रहने वाला और इसी आत्मविश्वास के दम पर ही आप सफल होंगे, पर ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, इससे नुकसान होगा। कार्यस्थल पर दिन बहुत अच्छा है, फलतः आपके दिए गए सुझावों का औरों के द्वारा सम्मान होगा। ऑफिस में मान सम्मान में वृद्धि होगी। बस इतना ध्यान रखिए कि आपको किसी भी प्रकार के विवाद का हिस्सा नहीं बनना है। जो आपके अधीनस्थ हैं उनका विशेष सम्मान करिए। आज सभी कन्या राशि के जातक शिव मंदिर के बाहर अगर आपको भिखारी दिखाई पड़े तो ऐसे भिखारी को भरपेट भोजन कराइए, विशेष करके मीठा भोजन, काम बनेगा। क्रोध पर नियंत्रण रखिएगा। दाम्पत्य हो, प्रेम संबंध हो, संतान के साथ घर में कहीं किसी तरह का मतभेद, कलह इत्यादि की स्थिति से अगर आप परेशान थे, इससे आपको मुक्ति मिलेगी। जिन लोगों के पास खिलाने की व्यवस्था नहीं, वो कम से कम जाकर के गुड़ का दान कराएं, इससे भी आपको फायदा मिल जाएगा। ये प्रयोग गृहिणियां भी अवश्य करें, इससे दाम्पत्य जीवन में यदि आपके किसी भी तरह से कोई कलह, मतभेद की स्थिति चल रही थी, वो परेशानी दूर हो जाएगी। खर्च पर नियंत्रण रखिएगा। यात्रा आप कर सकते हैं, हालांकि यात्रा में थोड़ी परेशानी होगी और मैं फिर दोहरा दूं, आज मानसिक अशांति भी रहने वाली है। वैसे व्यापारियों के लिए दिन ठीक है, निवेश शांति के साथ करिए, विचार करके करिए, पर किसी को धन उधार मत दीजिए और जितना हो सके जीवन साथी का सम्मान करिए। जीवन साथी की इच्छाओं को समझते हुए उनकी इच्छाओं की पूर्ति करिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो आगे बढ़िए, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा आपको, सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कोई विशेष परेशानी नहीं है। खान पान पर बस आपके अपने नियंत्रण रखना है। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए सिंदूरी है। तुला के जातकों को सावधानी के साथ आगे बढ़ना है। दिन खराब नहीं है, पर सावधानी जरूरी है। फायदा अगर उठाना चाहते हैं तो सबसे पहले आज अपनी योग्यता का फायदा उठाइए। आज इस दिन का फायदा अगर उठाना चाहते हैं तो पुरुषार्थ करिए, दूसरों के भरोसे मत जाइए। लाभ होगा, परंतु धन हानि के भी प्रबल योग बने हैं। अब यह निर्भर करता है आप अपनी योग्यता का सही ढंग से इस्तेमाल करें तो हानि पर नियंत्रण तो कर ही लेंगे। लोगों की राय अगर बदलना चाहते हैं, लोगों को आप चाहते हैं कि आपके बारे में सही उनकी राय हो, तो ये दिन आज का आपके लिए है। आप लोगों की राय को बदलवा सकते हैं। कोई भी गलत कार्य, कोई गैर कानूनी कार्य न करिए। आज शिवलिंग पर थोड़ा दही अर्पित जाकर के करिए। भविष्य को लेकर के यदि कहीं कोई चिंता थी, वो चिंता दूर होगी। खान पान पर नियंत्रण रखिए, मद्यपान मांसाहार से दूरी बना करके रखिए। धन उधार लेना और देना दोनों ठीक नहीं है। दोस्त आपके काम में आज विशेष सहयोगी हो सकते हैं, परंतु अपनी सफलता का कहीं आज ढिंढोरा मत पीटिए, अपनी बात हर किसी से शेयर नहीं करनी है आपको। नौकरी पेशा लोगों के लिए ठीक है, व्यापारियों के लिए भी दिन को मैं ठीक कहूंगा। वाहन जरा सावधानी से चलाइएगा और निवेश भी सावधानी के साथ ही करिएगा। मैं फिर दोहरा देता हूं, मद्यपान, मांसाहार, बाहर का भोजन बिल्कुल नहीं करना। प्यार का इजहार ना करें, लेकिन प्रेम संबंध में जो लोग हैं उनके लिए ठीक है। गृहिणियों को भी थोड़ा सावधान रहना है, चोट चपेट की घटना और स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, कफ जन्य रोग की संभावना है। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश कर सकते हैं, जानकार की राय। तो वहीं वृश्चिक के जातकों को अपने काम पर ध्यान देना चाहिए, करियर पर ध्यान देना चाहिए। दिन आपके लिए हर तरह से सफलता प्रदायक है। जल में शक्कर डाल करके और आज शिवलिंग पर चढ़ाइए शक्कर। करियर को लेकर के यदि कहीं कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। धन को लेकर के यदि चिंतित थे, धनागमन का रास्ता नहीं बन पा रहा था, वो रास्ता बनेगा। और कहीं आपका पैसा फंसा या डूबा हुआ था, जिससे आप मांग रहे थे या खुल के मांग ही नहीं पा रहे थे, सामने वाले पर आप दबाव ही नहीं डाल पा रहे थे, ये प्रयोग करिए। जमीन जायदाद से संबंधित यदि कोई कार्य करते हैं तो भी आज का प्रयोग आपके लिए फायदेमंद होगा। कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, लाभ होगा। और सबसे बड़ी बात है, आज बातचीत से ही उलझे मामले को सुलझाना है, क्रोध नहीं करना। घर में अगर आपके काम करने वाले वर्कर हैं, साथ काम करने वाले वर्कर हैं, किसी पर क्रोध मत करिए, यही इसी से अच्छा होगा दिन। बाकी रुके हुए काम आपके बनेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार में पैसा जो फंसा हुआ था वो वापस पाने के लिए जो मैंने प्रयोग बताया है करिएगा। आज का काम कल पर मत टालिए, आज ही करिए। जीवन साथी का सम्मान करिए। बोलने के समय जरा सोच समझ करके बोलिए, वाणी पर संयम रखिए। आप अच्छा ही बोलेंगे, अच्छा सोच के ही बोलेंगे, लेकिन सामने वाले को आपकी बात चुभ सकती है, तो जरा सोच समझ करके बोलना है। बाकी देखा जाए तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा सावधान रहना होगा। जिन लोगों को मधुमेह की शिकायत है, जिन लोगों को नींद से संबंधित परेशानी है, वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। निवेश अवश्य करिए। धनु के जातकों को देखें तो आज आपका आत्मविश्वास तो जैसे चरम पर रहने वाला है। भाग्य आपके साथ या यूं समझ लीजिए कि दो कदम आपसे आगे। जिस कार्य में आप हाथ डालेंगे वहीं आपको सफलता मिलेगी। आज पूरी तरह से आप सक्रिय रहने वाले हैं और समझ लीजिए कि सक्रियता का आपको पूरा पूरा लाभ मिलेगा। कार्यक्षेत्र में प्रगति के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। तो ये धन संबंधी मामलों में भी कहीं कोई परेशानी, रुकावट चली आ रही थी, वो खत्म होगी। सभी धनुराशि के जातक आज प्रातःकाल ही घी का दिया जला करके शिव तांडव स्तोत्र का पाठ या श्रवण, अगर पाठ कर सकते हो तो पाठ करिए, नहीं पाठ कर सकते हैं तो श्रवण करिए। कार्यों में आ रही बाधा, कार्य क्षेत्र में ये प्रयोग उन लोगों के लिए विशेष रूप से है जो किसी भी तरह के कानूनी अड़चन के चलते परेशान में परेशानी में है या किसी भी तरह से आपके ऊपर व्यर्थ का दबाव डाला जा रहा है, आपको परेशान किया जा रहा है, ये प्रयोग करके जाइएगा। व्यापारी वर्ग ये प्रयोग अवश्य करे। अगर कार्यक्षेत्र में कहीं कोई दिक्कत चली आ रही थी वो दूर होगी। बाकी आर्थिक पक्ष आपका मजबूत दिखाई पड़ रहा है। अगर बॉस नौकरी पेशा है और बॉस आपकी बात से हमेशा असहमत हो जाते हैं, आपका अपमान करते हैं, आपको कहीं ना कहीं दबाव में रखा जाता है तो ये प्रयोग करके जाइएगा। जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी से तालमेल बैठा रहेगा। आज विशेष रूप से जो धनु की गृहिणियां हैं वो इस प्रयोग की जगह घर के पूजन स्थल पर बैठ करके और नमः शिवाय ये पंचाक्षर मंत्र का 108 बार जप करें। विद्यार्थियों के लिए भी यही प्रयोग ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। बाकी दिन आपके लिए हर तरह से सफलता प्रदायक है। मेहनत से चूकिएगा मत, जितना हो सके मेहनत करिए। लकी अंक आपके लिए आज 7 और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप अवश्य करिए। मकर के जातकों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। जीवन साथी का साथ मिलेगा और जीवन साथी के सहयोग से आपके काम बनेंगे। दिन अच्छा है, सो इस दिन का लाभ उठाइए। परेशानियां खुद ब खुद आपकी कम होंगी, सबका साथ आपको मिलेगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। भाग्य आपके साथ है। धतूरे का पुष्प आपको अगर कहीं से प्राप्त हो तो धते, धतूरे का पत्र, पुष्प, फल सब शिवलिंग पर आप जाकर के चढ़ाइए। विशेष करके यदि संबंध में कहीं कोई परेशानी उत्पन्न हो रही थी, पारिवारिक संबंध में, मित्र के साथ, संतान के साथ, ये प्रयोग आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। मित्र के पास यदि धन फंसा हुआ है, यानी किसी ऐसे व्यक्ति के पास धन नहीं फंसा जिससे आप नहीं मांग सकते, मित्र के पास फंसा है तो भी ये प्रयोग करिए, मित्र से धन वापस आएगा। कार्यस्थल पर उच्चाधिकारियों से आपको सहयोग मिलेगा। आपके अधूरे कार्य आज पूर्ण होंगे। व्यापारी वर्ग कोई नया कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पार्टनरशिप में कोई कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। छोटे भाई बहनों से भी आपको सहयोग मिलने वाला है, पर झूठ नहीं बोलना है। अविवाहित है तो विवाह का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। यानी कुल मिलाकर के दिन ठीक ही है। प्रेम संबंध में यदि उतार चढ़ाव की स्थिति रही है तो उसमें भी अंतर आएगा। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय दिखाई पड़ रहा है, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। और विद्यार्थियों की बात करूं, बहुत बढ़िया है दिन। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, दिन अच्छा रहने वाला है आपके लिए। लकी अंक आपके लिए आज 5 और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश अवश्य करिए। कुंभ के जातकों की बात करें तो जितने भी आपके जरूरी काम हैं वो एक दो दिन अगर रुक सकते हो तो रोक लीजिए। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो अभी रुकिए। दिन बहुत फायदा देने वाला नहीं है, बल्कि थोड़ी मानसिक अशांति, कफ जन्य रोग, दोहरा देता हूं, कोई बड़ा कदम उठाने के लिए दिन अनुकूल नहीं है। सभी कुंभ राशि के जातक आज शिव मंदिर में जाएं और शिवलिंग पर गंगाजल या जल और भस्म अर्पित करें। और हां, आज एक्स्ट्रा काम लेने की आवश्यकता नहीं है। दिन शांति से कैसे बीते इसका ख्याल रखिए। एक्स्ट्रा कमाने के चक्कर में फंस सकते हैं। वाहन खरीदने की योजना अगर आपने बना रखी है तो अभी रुकिए। व्यापारी वर्ग व्यापार में आज सावधानी के साथ ही कदम आगे बढ़ाइए। लोगों से मिलने जुलने के लिए दिन बहुत अच्छा नहीं है। अब मीटिंग पहले से ही तय है तो मिल लीजिए, लेकिन बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं दिखाई पड़ रहा है। कोई डील भी होने वाली थी, उसमें कोई दिक्कत उत्पन्न होने वाली है।
आमदनी में भी थोड़ी कमी रहेगी। ये व्यापारियों के लिए है, विवाद से बचना होगा आपको। और भावनाओं में बहकर के कोई निर्णय बिल्कुल मत लीजिए। दाम्पत्य जीवन में भी कहीं मतभेद और कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही तो दाम्पत्य जीवन को लेकर के भी सचेत रहिए। प्रेम संबंध के मामले में भी आज का दिन साधारण है, यानी कुल मिलाकर के कुंभ राशि के जातकों को आज का उपाय करना है और शांति से दिन को व्यतीत होने देना है। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर मेहरून है। जितनी भी कुंभ की गृहिणियां हैं वो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। मीन के जातकों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, चल रहे कार्य को नए ढंग से करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। भाग्य आपके साथ है। ऋण लेने के लिए प्रयत्नशील है तो सफलता मिलेगी। किसी भी तरह के कागजी कार्रवाई करने के लिए बैंक इत्यादि से संबंधित कोई कार्य करने के लिए आज का दिन ठीक दिखाई पड़ रहा है। कार्यस्थल पर आपकी जिम्मेदारियां पूरी तरह से पूर्ण होते दिखाई पड़ रही हैं। भाग्य आपके लिए पूरी तरह से साथ है। जीवन साथी का साथ मिलेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर के यदि चिंतित हैं तो घबराइए मत। आज सभी मीन राशि के जातक प्रातःकाल कौवे को रोटी दें और साथ ही साथ चींटियों को भी जाकर के शक्कर डालाइएगा। किसी भी तरह की परेशानी हो रही हो वो परेशानी दूर होगी। और हाँ, स्वास्थ्य का ख्याल जरूर रखिएगा, बाकी मेहनत से पीछे मत हटिए। व्यापारी वर्ग के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। आप अपने प्रतिद्वंदियों से कहीं बेहतर व्यापार करने वाले हैं। हाँ, खर्च पर नियंत्रण आपको रखना होगा। आज किसी को धन उधार नहीं देना, लेने के लिए आपसे जो बन पाए आप प्रयत्न करिए, विशेष करके बैंक इत्यादि से। तो कुल मिलाकर के दिन मीन राशि के जातकों के लिए हर तरह से बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन सुखद, प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया, विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा। जिनको गैस व एसिडिटी से संबंधित परेशानी होती है वो विशेष खान पान पर नियंत्रण रखें, बाहर का भोजन न करें। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।